आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, RatanLal बोल रहा हूं। काम की बात लाल की क्लास में आपका स्वागत है और पेश है AmbedkarNama. आज लोहिया जयंती है, आप सबको बधाई। आज भगत सिंह की शहादत दिवस है, नमन उनकी शहादत को। इस एपिसोड में मैं डॉक्टर लोहिया और डॉक्टर Ambedkar के बीच जो कोरस्पॉन्डेंस हुआ था, बातचीत हुई थी, चिट्ठी पत्री, वो चिट्ठी पत्री की बात करने वाला हूं। लेकिन उससे पहले एक अपील, मोबाइल उठाइए और आप भी बोलिए, आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, RatanLal बोल रहा हूं, काम की बात लाल की क्लास में आपका स्वागत है और पेश है AmbedkarNama. और AmbedkarNama के बारे में आप क्या समझते हैं, क्या सोचते हैं, AmbedkarNama अपनी भूमिका कैसा, कैसा, कैसे निभा रहा है, अपना कमेंट, अप-, अपने राय, ओपिनियन लिखें, बोलें और उसको वीडियो बनाकर आप मेरे मेल पे छोड़ दें। मेल है Lal Ratan seventy two at Gmail dot com, L A L R A T A N Lal Ratan seventy two सब एक साथ स्मॉल में at rate of Gmail dot com. इस पे भेजिए। एक वर्ष AmbedkarNama का पूरा होने वाला है और उस उपलक्ष्य में आपके वीडियोस हम जारी करेंगे कि आपने कैसा लगा AmbedkarNama, उसमें क्या सुधार की जरूरत है, ये सब राय हमको चाहिए। इसलिए एक वर्ष पूरा होने के उपलक्ष्य में ये वीडियो आपका जारी करेंगे। चलिए अब चलते हैं चिट्ठी पत्री। बीसवीं सदी के दो महानायक Ambedkar और लोहिया, उनके बीच जो चिट्ठी पत्री हुई है, चार चिट्ठी का जिक्र मैं आपके सामने करूंगा। पांचवा चिट्ठी जो डॉक्टर Ambedkar के परिनिर्वाण के बाद लोहिया साहब ने मधु दंडवते को लिखा था, मधु नाम से लिखा था, और शायद मैं समझता हूं कि मधु दंडवते को ही लिखा था उन्होंने। वो चिट्ठी बहुत दिलचस्प है और आपको जानना जरूरी है, इसलिए पूरा वीडियो आप लगातार देखते रहिए। पहला चिट्ठी है डॉक्टर लोहिया का, वो है दस बारह उन्नीस, उन्नीस सौ पचपन, हैदराबाद में थे, हैदराबाद से उन्होंने लिखा था। वो लिखते हैं, अपनी पत्रिका का उन्होंने जिक्र किया है इसमें कि मैनकाइंड पूरे मन से जाति समस्या को अपनी संपूर्णता में खोल कर रखने का प्रयत्न करेगा, इसलिए आप उसके लिए अपना कोई लेख भेजें तो प्रसन्नता होगी। लेख ढाई हजार से लेकर चार हजार शब्दों के बीच हो। आप जिस विषय पर चाहें लिखिए। हमारे देश में प्रचलित जाति व्यवस्था के किसी पहलू पर अगर आप लिखना पसंद करें तो मैं चाहूंगा कि आप कुछ ऐसा लिखें कि हिंदुस्तान की जनता न सिर्फ क्रोधित हो बल्कि आश्चर्य भी करे, आश्चर्य भी करे। मैं नहीं जानता कि मध्य प्रदेश लोकसभा के चुनाव चुनाव भाषणों में आपके बारे जो मैं आपके बारे में मैंने जो कहा है, आपके अनुयायियों ने आपको बताया या नहीं बताया। अभी मैं बहुत चाहता हूं कि क्रोध के के साथ दया भी जोड़नी चाहिए। Ambedkar बहुत क्रोध करते थे, तो वही कह रहे हैं कि क्रोध के साथ दया भी जोड़नी चाहिए। और आप न सिर्फ अनुसूचित जातियों के नेता बने बल्कि पूरी हिंदुस्तानी जमात का नेतृत्व करें, पूरे हिंदुस्तान के नेता बने। हमारे क्षेत्रीय प्रशिक्षण शिविर में यदि आप आ सकें तो बड़ी खुशी होगी। यह एक न्योता भी वो दे रहे हैं कि हमारे शिविर में अगर आ जाएं तो हमें खुशी होगी। अगर आप अपने भाषण का सार पहले ही भेज दें तो बाद में उसे प्रकाशित करवाना अच्छा रहेगा। हम चाहते हैं कि एक घंटे के आपके भाषण के बाद एक घंटे तक चर्चा हो। मैं आगे लिखते हैं कि मैं नहीं जानता कि समाजवादी दल की स्थापना सम्मेलन में आपको कोई दिलचस्पी होगी या नहीं होगी। आप पार्टी के सदस्य नहीं हैं, पर फिर भी सम्मेलन में आप विशेष आमंत्रित होकर आ सकते हैं, न्योता है। अपने विषयों के अलावा सम्मेलन में खेत मजदूर, कारीगर, औरत, संसदीय कामकाज संबंधित समस्याओं पर विचार होगा और इनमें से किसी एक विषय पर आपको अपनी बात कहनी ही है। किसी बात को बतलाने के लिए यदि आप सम्मेलन की कार्रवाई में हिस्सा लेना चाहें तो मैं समझता हूं कि सम्मेलन विशेष रूप से अनुमति देगा। यह पहला चिट्ठी है। इसके बाद 24 सितंबर 1956 को डॉक्टर Ambedkar ने लोहिया साहब को चिट्ठी लिखा। और इसके पहले मैं समझता हूं कि राजनीतिक एकता के बीच में इनके प्रयास चल रहे हैं और इस चिट्ठी से यही ध्वनि निकलती है। 24/9/56, प्रिय डॉक्टर लोहिया, आपके दो मित्र मुझसे मिलने आए। मैंने उनसे काफी देर तक बातचीत की। हालांकि हम लोगों में आपके चुनाव कार्यक्रम के बारे में कोई बात नहीं हुई। अखिल भारतीय परिगणित जाति संघ, शेड्यूल कास्ट फेडरेशन कि कार्य समिति की बैठक 30 सितंबर को 30 सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को होगी और मैं समिति के सामने आपके मित्रों का प्रस्ताव रखूंगा। कार्य समिति की बैठक के बाद मैं चाहूंगा कि आपकी पार्टी के प्रमुख लोगों से बातचीत हो, ताकि हम लोग यह तय कर सकें, हम लोग अंतिम रूप से तय कर सकें कि साथ होने के लिए हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं। मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप दिल्ली में मंगलवार 2 अक्टूबर 1956 को मेरे यहां मेरे घर पर आ सकें। अगर आप आ रहे हैं तो कृपया तार से सूचित करें ताकि मैं कार्य समिति के कुछ लोगों को भी आपसे मिलने के लिए रोक सकूं। आपका बी आर Ambedkar. अब 1 अक्टूबर 1956 को लोहिया Ambedkar को लिखते हैं, प्रिय डॉक्टर Ambedkar, आपके 24 सितंबर के कृपा पत्र के लिए बहुत धन्यवाद। हैदराबाद लौटने पर मैंने आपका पत्र पढ़ा और इसलिए आपके सुझाए समय पर दिल्ली पहुंचने में बिल्कुल असमर्थ हूं। फिर भी जल्दी से जल्दी आपसे मिलना चाहूंगा। मैं उत्तर प्रदेश में अक्टूबर के बीच में रहूंगा और आपसे दिल्ली में 19 या 20 अक्टूबर को मिल सकूंगा। 29 अक्टूबर को बंबई में हूं तो वहां आकर मिल सकता हूं। कृपया मुझे तार से सूचित करें कि इन दो तारीखों में कौन सा आपको ठीक रहेगा। अन्य मित्रों से आपकी सेहत के बारे में जानकर चिंता हुई है। आशा है कि आप आवश्यक सावधानी बरतेंगे। मैं अलग से मैनकाइंड के 3 अंक आपको भिजवा रहा हूं। विषय का सुझाव देना मेरे देने का मेरा विचार हो रहा था, लेकिन मैं ऐसा करूंगा नहीं। मैनकाइंड के तीनों अंक आपको विषय चुनने में मदद करेंगे। मैं केवल इतना ही कहूंगा कि हमारे देश में बौद्धिकता निढाल हो चुकी है। मैं आशा करता हूं, और यह वक्त है, और आप इसलिए आप जैसे लोगों का बिना रोके बोलना बहुत जरूरी है। आपका RamManoharLohiya. आगे 5 अक्टूबर को डॉक्टर आंबेडकर-लोहिया साहब को लिखते हैं कि प्रिय डॉक्टर लोहिया, आपका 1 अक्टूबर छप्पन का पत्र मिला। अगर आप 20 अक्टूबर को मुझसे मिलना चाहते हैं तो मैं दिल्ली में रहूंगा। आपका स्वागत है। समय के लिए टेलीफोन समय के लिए टेलीफोन कर लेंगे। आपका बी आर Ambedkar. ये 5 अक्टूबर छप्पन का है।
परिनिर्वाण से कुछ दिन पहले, मुझे लगता है दो महीने पहले। साथियों, डॉक्टर Ambedkar और लोहिया साहब की मुलाकात हुई या नहीं हुई, अभी तक मेरे पास कोई जानकारी नहीं आई है। जब पढ़ूंगा, कहीं मिलेगा तो मैं जरूर साझा करूंगा कि अगर उनसे मुलाकात हुई तो उन्होंने क्या-क्या बातें की, और जब तक प्रमाणिक स्रोत मुझे नहीं मिलेगा तब तक उस पर मैं अपनी कोई राय नहीं रखना चाहता। ये चिट्ठी पत्री जो मैंने आपसे बात की, इसको जानने के लिए RamManoharLohiya रचनावली वॉल्यूम टू में जाइए और पेज नंबर 111 से लेकर 117 तक के बीच आपको ये पत्र सारे मिलेंगे। तो बात हुई, क्या हुई नहीं हुई हम नहीं जानते हैं अभी, लेकिन उनके बाबा साहब के परिनिर्वाण के बाद एक चिट्ठी लिखा उन्होंने हैदराबाद से एक जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को, और ये मधु के नाम से या ये मधु दंडवते होंगे, उनको चिट्ठी लिखा। और इसमें वो सार है जो आप समझ सकते हैं कि लोहिया कितना प्रेम डॉक्टर Ambedkar से करते थे, कितना वैचारिक समानता थी, यह जानने के लिए पत्र मैं आपके सामने साझा कर रहा हूं। लिखते हैं, प्रिय मधु, मुझे डॉक्टर Ambedkar से हुई और उनसे संबंधित चिट्ठी पत्री मिल गई है और मैं तुम्हारे पास भिजवा रहा हूं। तुम समझ सकते हो कि डॉक्टर Ambedkar के अचानक मौत का दुख मेरे लिए व्यक्तिगत रूप व्यक्तिगत रहा है और अब भी है। मेरी बराबर आकांक्षा थी कि वे हमारे साथ आएं, केवल संगठन में ही नहीं बल्कि पूरी तौर से सिद्धांत में भी, और वह मौका करीब मालूम होता था। लग रहा था कि आंबेडकर-लोहिया मिलने वाले हैं, पार्टी में गठबंधन होने वाला है। आज के समाजवादियों को और अंबेडकरवादियों को ये चिट्ठी जरूर पढ़ना चाहिए। जो साथी सुन रहे होंगे, डिफरेंट सामाजिक राजनीतिक समूह के साथी होंगे, सारे समाजवादी और जितने अंबेडकरवादी नेता हैं उनको वो वीडियो आप जरूर भेजें कि वो सुने और समझें। आगे लिखते हैं कि मेरे लिए डॉक्टर Ambedkar हिंदुस्तान की राजनीति के एक महान आदमी थे और गांधी जी को छोड़कर बड़े से बड़े सवर्ण हिंदुओं के बराबर, सब बड़े बड़े नेताओं के बराबर। इससे मुझे बराबर संतोष और विश्वास मिलता रहा है कि हिंदू धर्म की जाति प्रथा एक न एक दिन खत्म की जा सकी। मैं बराबर कोशिश करता हूं कि हिंदुस्तान के हरिजनों के सामने एक विचार रखूं। मेरे लिए यह बुनियादी बात है। हिंदुस्तान के आधुनिक हरिजनों में दो प्रकार हैं, एक डॉक्टर Ambedkar और दूसरे श्री जगजीवन राम। डॉक्टर Ambedkar विद्वान थे, उनमें स्थिरता, साहस और स्वतंत्रता थी। वे बाहरी दुनिया को हिंदुस्तान की मजबूती के प्रतीक के रूप में दिखाए जा सकते थे, लेकिन उनमें कटुता थी और वे अलग रहना चाहते थे। गैर हरिजनों के नेता बनने से उन्होंने इनकार किया था। पिछले 5000 वर्ष की तकलीफ और हरिजनों पर उसका असर मैं भली भांति समझ सकता हूं, लेकिन वास्तव में यही बात थी। मुझे आशा थी कि डॉक्टर Ambedkar जैसे महान भारतीय किसी दिन इससे ऊपर उठेंगे, लेकिन इसके बीच मौत आ गई। श्री जगजीवन राम ऊपरी तौर पर हिंदुस्तानी और हिंदू से सद्भावना रखते हैं और हालांकि सवर्ण हिंदुओं से बातचीत में उनकी तारीफ और चापलूसी करते हैं, पर यह कहा जाता है कि केवल हरिजनों की सभाओं में हरिजनों की सभाओं में घृणा की कटु ध्वनि भी फैलाते हैं। इस बुनियाद पर तो हरिजन न तो हरिजन और न हिंदुस्तान ही उठ सकता है। परिगणित जाति संघ के चलाने वालों को अब मैं नहीं जानता, लेकिन मैं चाहता हूं कि हिंदुस्तान की परिगणित जाति के लोग, शेड्यूल कास्ट के लोग, देश की पिछली 40 साल की राजनीति से सीख लें, विवेक से सोचे, राजनीति के बारे में विवेक से सोचे। मैं चाहूंगा कि श्रद्धा और सीख के लिए वे डॉक्टर Ambedkar को प्रतीक माने। डॉक्टर Ambedkar की कटुता को छोड़कर उनकी स्वतंत्रता को लें। एक ऐसे डॉक्टर Ambedkar को देखें जो केवल हरिजनों के नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान के नेता बने। सप्रेम तुम्हारा RamManoharLohiya. शुक्रिया साथियों, keep watching and sharing AmbedakrNama. कई साथी लिख रहे हैं कि 1 मिलियन बनाना है, ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे तभी बनेगा, सब्सक्रिप्शन बढ़ेगा। तो keep watching and sharing AmbedakrNama, because AmbedakrNama सिर्फ यूट्यूब चैनल नहीं है, एक मुहिम है। मैं एक इतिहास का छात्र हूं, मेरा धर्म है कि मैं पढ़ के मैं आपको समझाऊं, और इसके लिए मुझे कठिन मेहनत करनी होती है, तपस्या की तरह होता है पढ़ाई। तो मैं ढूंढ ढूंढ के आपके लिए ला रहा हूं, लेकिन आप पूरा वीडियो सुनिए और अपना वीडियो बना के मुझे मेल करें और सुनिए और सुनाइए। Keep watching and sharing AmbedakrNama. Thank you. अगले एपिसोड में कुछ दिलचस्प जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। शुक्रिया, जय भीम, फिर मुलाकात।